तो इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद तेलेंगाना एक सपना था गरीबों का सपना, किसानों का सपना, मज़ूरों का सपना, कमजोर लोगों का सपना और नो साल के लिए टियारेस ने इस सपने को कुछलने का काम किया तुम मी देड़लो पाटू, तेले टियारेस प्रभुतों यी कलनी त्वमसन जेसिंदी, नाशन जेसिंदी आपने कोई सपना देखा था और टियारेस ने कुछ और कर डाला और अब टियारेस पार्टी ने अपना नाम बदल दिया इपन टियारेस पार्टी वालो पेरे मार्च को नरू नया नाम लाए हैं बी आरेस टियारेस की कुछ पेरो बी आरेस मतलब बीजेपी रिष्टेदार समिती चीफ मिनिस्टर सोचते हैं कि वो तेलंगाना के राजा है कि तेलंगाना उनकी जागीर है उनकी है जो जमीन इंद्रा अम्मा ने और कॉंग्रेस पार्टी ने दलतों को आदिवासियों को गरीब लोगों को दी वो जमीन टी आरेस वापिस ले रहा है मैं आपको कह रहा हूँ आपने ये सवाल भारत जोडो यात्रा में भी उठाया था ये भूमल विश्व भारत जोडो यात्रा में भी उठाया था ये जमीन चीफ मिनिस्टर की नहीं है ये जमीन आपकी है ये भूमलो मुख्य मंत्री वे कावो ये भूमलो मी भी ये आपका हक है और ये जमीन जो आपकी है वो कॉंग्रेस पार्टी आपके हवाले करेगी ब्रश्टचार में आपके चीफ मिनिस्टर ने कोई कमी नी छोड़ी कलेश्वरम प्रोजेक्ट में एक लाख करो रुपे उन्होंने लिया चीणा दरनी पोटल के बारे में आपने मुझे भारत जोड़ो यात्रा के समय समझाया कि चीफ मिनिस्टर आपके जमीन किस प्रकार से चीनते हैं मिशन का कटिया में उन्हें जबर्दस ब्रश्टा चार किया समाज के हर सेक्टर को हर सेक्टर से उन्होंने कुछ न कुछ चोरी किया है किसानों से दलेतों से आदिवासियों से युवाओं से सबसे आपके चीफ मिनिस्टर ने धन चीना है हमने पार्लमंट में बीजेपी के खिलाफ हम कड़े हुए बात करो पार्लमंट में कॉंग्रेस पार्टी बीजेपी के खिलाफ खड़ी रही मगर टी आरेस और आपके चीफ मिनिस्टर ने बीजेपी की बी टीम का काम किया जब हमने किसान बिल का मुद्णा उठाया तो पार्लमंट में टी आरेस ने बीजेपी की पूरी मदद की जो भी नरेंद्र मोदी जी चाहते हैं आपके चीफ मिनिस्टर उनके लिए कर देते हैं क्यूकि नरेंद्र मोधी के हाथ में आपके चीफ मिनिस्टर का रिमोट कंट्रोल है कॉंग्रेस पार्टी ने पहले वरंगल में रायतु डेक्लेरेशन किया कॉंग्रेस पार्टी वरंगल लो रायतु डेक्लेरेशन प्रकटिंचिंदी उसके बाद हैदरबाद में यूथ डेक्लेरेशन किया